Hello and welcome to online concept. तो BPSC टीआरई के लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि डायरेक्ट क्वेश्चंस आपका फिजिक्स से एक जगह से पूछा जाता है, जो कि बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं पता होगा और डायरेक्ट क्वेश्चन वहाँ से पूछ दिया जाता है। प्रीवियस ईयर का आप निकाल के देख लीजिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो चलिए देख लेते हैं इंपॉर्टेंट इसमें क्या है। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट के रूप में मैं आपके सामने लाया हूँ, तो देख लीजिए। इंपॉर्टेंट इसमें यह है कि वन फर्मी, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है, क्या क्वेश्चन में पूछता है कि one fermi is equal to कितना होता है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा, ऑप्शन दे दिया जाएगा, आप कंफ्यूज हो जाएगा, गलत हो जाएगा। वन फर्मी को याद कर लीजिएगा, ten the power minus fifteen metre, याद रखिएगा। वन फर्मी, वन फर्मी को याद कर लीजिए, ten the power, ten the power minus one fifteen, minus fifteen, minus fifteen को याद कर लीजिएगा। One fermi is equal to, fermi is equal to ten the power minus fifteen metre, याद कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट था। नेक्स्ट देख लीजिए वन अगस्ट्रन, अगस्ट्रन का बात करें तो सिंबल इस तरह से दिखता है, वन अगस्ट्रन ऊपर जीरो रहता है, ऐसे दिखता है, ठीक है, सिंबल। उसके बाद उसका वैल्यू याद कर लीजिए, ten the power minus ten metre, याद रखिएगा। One angstrom is equal to, one angstrom is equal to ten the power minus ten metre, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए स्पीड ऑफ द लाइट, जो अगर वैक्यूम में बात करेंगे, स्पीड ऑफ द लाइट अगर वैक्यूम में बात करेंगे तो कितना हो जाएगा, three into ten the power eight metre per second. याद रखिएगा डायरेक्ट वैल्यू क्वेश्चन में रहता है, ऑप्शन में दे दिया जाएगा। स्पीड ऑफ लाइट किसको बोलते हैं, या क्वेश्चन पूछेगा स्पीड ऑफ लाइट बताइए वैक्यूम में, तो याद रखिएगा आपके पास जवाब होगा three into ten the power eight metre per second. Screenshot भी ले लीजिएगा, साथ साथ पूरे स्क्रीनशॉट इसको आप ले सकते हैं आराम से, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए, नेक्स्ट है ए यू का ऑगस्ट्रियल जो को एस्ट्रोनॉमिकल वैल्यू, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एस्ट्रोनॉमिकल वैल्यू जो है ना उसका मैं बात कर रहा हूँ, तो वन एस्ट्रोनॉमिकल वैल्यू पूछा हुआ क्वेश्चन है, सीपीयू के एग्जाम में पूछ चुका था। तो वन एस्ट्रोनॉमिकल वैल्यू जो है ना, one astronomical value one point four nine six into ten the power eleven metre, याद रखिएगा one point four nine six into ten the power eleven metre, ten the power eleven metre, याद रखिएगा। कंफ्यूजन दे दिया जाएगा ऑप्शन में, आपका माइनस दे दिया जाएगा या यहाँ पे पॉइंट को वैल्यू बदल दिया जाएगा, तो याद रखिएगा, कंठस्थ याद कर लीजिए one point four nine six into ten the power eleven metre, याद रखिएगा चौदह छियानवे, याद रखिएगा, काफ़ी important, one point four nine six into ten the power eleven metre, ठीक है। मेनली जो अगर एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट होता है वो होता क्या है, it is a mean of a distance of centre of a sun from the centre of the earth. कहाँ पे डिस्टेंस, तो ये अर्थ सन है, ये अर्थ है, तो इसका सेंटर, इसके सेंटर के बीच के जो डिस्टेंस होता है उसको हम लोग बोलते हैं एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। एयू से रिप्रेजेंट किया जाता है और उसका वैल्यू होता है one point four nine six into ten power eleven metre, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट देख लीजिए, AMU काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एटॉमिक मास यूनिट क्या होता है? तो एटॉमिक मास यूनिट मेनली उसको बोलते हैं जिसको mass of the proton, neutron और इलेक्ट्रॉन। याद रखिएगा, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन का डिटरमाइन किया जाता है। हम लोग डिटरमाइन करने के लिए मास उसका AMU का वैल्यू लेते हैं, AMU का वैल्यू लेते हैं। वन AMU का वैल्यू याद कर लीजिए, याद कर लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वन AMU का वैल्यू होगा, वन AMU का value one point six seven into ten the power minus twenty seven K G. याद रखिएगा, वन AMU का वैल्यू, AMU का value one point six seven into ten the power twenty seven K G होगा। ठीक है, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। काफ़ी इंपॉर्टेंट था ये, पूरा वीडियो को शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए, नीचे कमेंट में कोई भी टॉपिक दे दीजिए, मैं उस पर वीडियो लेकर आ जाऊंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.